Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, पिछले कुछ वीडियो से हम लोग बात कर रहे हैं यूट्यूब कैंपेन्स की या वीडियो कैंपेन्स की, किस तरीके से हम लोग Google Ads के अंदर वीडियो कैंपेन्स को या यूट्यूब कैंपेन्स को सेटअप करते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम लोग जो हमारा यूट्यूब चैनल है या कह लो यूट्यूब अकाउंट है उसको किस तरीके से हम लोग अपने Google Ads अकाउंट से कनेक्ट करेंगे। गाइस, ये टॉपिक आपको बहुत ही ईजी लग रहा होगा, बट गाइस यहाँ पर एक चीज़ है कि किस तरीके से हम लोग Google Ads अकाउंट को और जो हमारा यूट्यूब चैनल उसको कनेक्ट करते हैं। इससे ज़्यादा एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आखिर क्यों हम इन दोनों ही प्लेटफॉर्म्स को कनेक्ट करते हैं और अगर हम ना कनेक्ट करें तो किन पोटेंशियल्स को हम लोग मिस कर जाएंगे। तो सबसे पहले इसको हम लोग समझते हैं, उसके बाद हम लोग देख लेंगे किस तरीके से यूट्यूब चैनल को और जो हमारा Google Ads अकाउंट होता है उसको हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस, मैंने आपको बताया था कि अगर आपको किसी वीडियो को एज एड रन करना है यूट्यूब के ऊपर तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस वीडियो को आपको यूट्यूब के ऊपर होस्ट करना पड़ेगा, आपको एक चैनल बनाना पड़ेगा और वहां पर उस वीडियो को अपलोड करना पड़ेगा। जब तक वो वीडियो वहां पर अपलोड नहीं होगा, मतलब जब तक वो वीडियो यूट्यूब के ऊपर होस्टेड नहीं होगा, उस वीडियो को आप एज एड नहीं रन कर सकते। किसी भी फॉर्मेट का अगर आप एड रन करना चाहते हैं, भले आप स्किपेबल रन करना चाहें या आप इनस्किपेबल रन करना चाहें। तो गाइज, हमारे पास ये भी ऑप्शन होता है कि उस वीडियो को हम अनलिस्टेड फॉर्म में अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर अपलोड कर दें। अब गाइज एक सिनेरियो लेकर चलते हैं कि हमने उस एड को एक स्किपेबल या इनस्किपेबल कोई भी कैंपेन चलाया और उसके थ्रू हमने उस एड को प्रमोट किया, उस वीडियो को हम अपने अपने प्रम-, उस वीडियो को हमने प्रमोट किया, ठीक है, वो वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जाता है। अब गाइज हम ये चाहते हैं कि जिन लोगों ने उस पर्टिकुलर वीडियो के साथ एंगेज किया हम उसकी भी रीमार्केटिंग ऑडियंस बना लें। तो गाइज अगर हम यूट्यूब चैनल को और जो हमारा Google Ads का प्लेटफॉर्म है उसको जब तक हम कनेक्ट नहीं करेंगे, Google Ads के प्लेटफॉर्म के अंदर हम रीमार्केटिंग ऑडियंस नहीं बना सकते। गाइज अगर हमें Website से ऑडियंस बनानी होती थी, Website इंटरेक्शन वाली हमें ऑडियंस बनानी होती थी, तो Website के ऊपर हम लोग जाकर रीमार्केटिंग पिक्सल लगाते थे, या Website के ऊपर जो हमारा गूगल एनालिटिक्स का कोड लगा होता था, यानी गूगल एनालिटिक्स जो हमारी Website के ऊपर होता था, हम गूगल एनालिटिक्स के अंदर ऑडियंस बना के Google Ads के अंदर इंपोर्ट करते थे, है ना। तो Google Ads के अंदर रीमार्केटिंग ऑडियंस को लाने के लिए, यूट्यूब बेस्ड रीमार्केटिंग ऑडियंस को लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यूट्यूब को और जो हमारा गूगल एड का प्लेटफॉर्म है उन दोनों को आपस में कनेक्ट करना पड़ेगा, दोनों ही प्लेटफॉर्म्स को, दोनों ही टूल्स को आपस में इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो गाइस हम लोग जनरली इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करते हैं कि किस तरीके से इसको करें, बट ये भी उतनी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आखिर क्यों हम इसको कर रहे हैं। गाइज ऐसा नहीं कि अगर आप इन दोनों को कनेक्ट नहीं करोगे तो आपने जो वीडियो यूट्यूब के ऊपर अपलोड कर दिया उसको आप एज एड नहीं रन कर सकते, बिल्कुल आप एज एड रन कर सकते हो, बट फिर जो रीमार्केटिंग का स्कोप है, जो यूट्यूब के ऊपर जो भी इंटरेक्शंस आपके चैनल के ऊपर होने, उसके बेसिस पे जो आपके पास ऑडियंस बनाने का पोटेंशियल है वो सारा गायब हो जाएगा। तो गाइस Google Ads में अगर हम वन स्टेप एडवांस रहना चाहते हैं, बेहतर परफॉर्म करना चाहते हैं, तो हमको इन छोटी-छोटी चीज़ों का भी ध्यान रखना होगा कि अगर हम वीडियो कैंपेन्स रन करने जा रहे हैं तो फिर हम जो हमारा यूट्यूब चैनल है और जो Google Ads का प्लेटफॉर्म उसको कनेक्ट कर लें, ताकि फ्यूचर में कोई भी पोटेंशियल हमसे मिस ना होने पाए। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले हम लोग इस चीज़ को देखने वाले हैं किस तरीके से हम कनेक्ट करेंगे। तो सिंपली हम लोग आ जाते हैं अपने जो डेमो अकाउंट है उसके ऊपर, टूल्स एंड सेटिंग्स में हमें जाना है, बहुत सिंपल से स्टेप्स हैं कनेक्ट करने के लिए। और गाइस लिंक्ड अकाउंट्स के ऊपर जाना है हमें, और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लो अपना यूट्यूब। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो यूट्यूब आप सेलेक्ट कर लो, मैं यूट्यूब को सेलेक्ट करके इसकी डिटेल्स के ऊपर क्लिक करूंगा। सिंपली हमें जाना है ऐड चैनल पर और गाइज यहाँ पर आप अपने चैनल को सर्च कर लो। तो मैं अपने चैनल को यहाँ से सर्च कर लेता हूँ, ठीक है, Umar Tazkeer. ये मैंने चैनल को सर्च कर लिया यहाँ पर and I will go with this I own this channel. ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस चैनल को ओन करते हैं या कोई और इस चैनल को ओन करता है, ठीक है। तो जैसे मैं आई ओन दिस चैनल पर करूंगा, it will take me to an interface जहां से मैं इनको कनेक्ट कर सकता हूं, ठीक है। तो जब हम लोग कनेक्शन करेंगे तो किस टाइप की डेटा का या इंफॉर्मेशन का ना आदान प्रदान होगा, तो वो आप यहां पर देख सकते हो। व्यू काउंट्स का एक्सेस हम दे रहे हैं अपने यूट्यूब से Google Ads को, रीमार्केटिंग रिलेटेड ऑडियंस बनाने का हम एक्सेस दे रहे हैं, इंगेजमेंट से रिलेटेड चीज़ों का हम एक्सेस दे रहे हैं। So this is what we are giving access, ठीक है, from our YouTube channel to Google Ads platform. इस लिंक का अगर आप कुछ नेम रखना चाहो तो रख सकते हो, मैं एक बार के लिए ना ऐसे ही रख देता हूँ, testing link. And now what we have to do is simply हमें लिंक के ऊपर क्लिक करना है, बस कनेक्शन हो गया, आ, दोनों ही प्लेटफॉर्म का। तो गाइज यहाँ पर जैसे मैंने किया, आप देख सकते हो छोटा सा नोटिफिकेशन नीचे आता है, अकाउंट लिंक्ड सेव, यानी कि जो हमारा यूट्यूब चैनल है और जो हमारा Google Ads है वो कनेक्ट हो गया। अब यहाँ पर आप वापस आ जाएं, ठीक है, इट्स लाइक अवेटिंग अप्रूवल। और एक बार के लिए अगर हम इसको रिफ्रेश करें तो आप देखोगे कि ये कनेक्शन यहाँ पर स्टैब्लिश हो चुका है, आप देख सकते हो लिंक हो चुका है। आप भविष्य में चाहो तो वापस इसको अनलिंक भी कर सकते हो। अब हम लोगों ने जो एग्जाम्पल से शुरुआत करी थी किस तरीके से हम लोग रीमार्केटिंग ऑडियंस बना सकते हैं, उसके लिए गाइस हमें क्या करना है, सिंपली टूल्स एंड सेटिंग्स पे जाना है, ऑडियंस मैनेजर के ऊपर जाना है। अब अगर हम लोग ऑडियंस मैनेजर के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर देखो यूट्यूब यूजर्स का ऑप्शन हमें मिलता है, then we have this option. तो जो मैंने माना था कि जिन लोगों ने मेरे किसी भी वीडियो को एज एन एड देखा है इस पर्टिकुलर चैनल से, उनकी मैं रीमार्केटिंग ऑडियंस बनाना चाहता हूँ, I can easily go and create, ठीक है। तो जब कभी हम लोग अच्छे तरीके से Google Ads के प्लेटफॉर्म को यूज़ करना चाहते हैं, भले वो वीडियो कैंपेन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ करना चाहते हैं, हम स्कोप को मत भूलें कि आखिर इस प्लेटफॉर्म का स्कोप कितना ज़्यादा है। गाइस अगर सिंपली हमें अपने यूट्यूब चैनल को कनेक्ट कर देने से ही केवल Google Ads अकाउंट के साथ इतना हमारे सामने स्कोप ओपन हो जाता है, तो हम इंतजार किस चीज़ का करें, हमें कनेक्ट करना चाहिए। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। बहुत ही सिंपल सा बेसिक सा वीडियो था, बट इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने इसको अलग से बता दिया। अगर मैं इस चीज़ को किसी ना किसी वीडियो के बीच में डिस्कशन करता इस चीज़ का, तो हो सकता है बहुत सारे लोग उस चीज़ को स्किप कर जाते हैं या उस चीज़ को नहीं देखते, इसलिए मुझे ज़रूरत लगी कि मैं इसको अलग से एक वीडियो के फॉर्म में बना दूं। दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियोस आपको पसंद आ रहे होंगे। वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियोस को लाइक ज़रूर करें। कुछ डाउट रहता है तो कमेंट करें। मैं कोशिश करता हूं कि ज़्यादा ज़्यादा लोगों को ना रिप्लाई दिया जा सके, कमेंट्स का रिप्लाई दिया जा सके, उनकी प्रॉब्लम वहीं पर सॉल्व हो जाए। और अगर चैनल पर पहली बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कंसीडर सब्सक्राइबिंग। बाकी बहुत सारे वीडियोस हैं, go and enjoy and learn digital marketing in a very different way. दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.